दोस्तों, नई शिक्षक भर्ती यानी super tet को लेकर के कल से सोशल मीडिया, फेसबुक आदि के विभिन्न ग्रुपों में ये हलचल मची हुई है कि नई शिक्षक भर्ती बहुत ही जल्द आ जाएगी। यूपीटेट की परीक्षा होने से नई होने से पहले ही नई शिक्षक भर्ती आ जाएगी। यहाँ पर कुछ छात्र नेताओं के द्वारा ये जानकारी दी गई है। आइए इसके पॉइंट को समझते हैं, इसका सारांश क्या निकलता है, एक एक करके बात करते हैं। नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती प्रकरण के बारे में कहा गया कि उसी क्रम में बेसिक शिक्षा विभाग में उच्च अधिकारियों से मिलकर शिक्षक भर्ती हेतु वार्ता की गई, जहां पर निम्न महत्वपूर्ण जानकारियां प्राप्त हुई हैं जो कुछ इस प्रकार हैं। कहा जा रहा है कि जब तक माननीय सुप्रीम कोर्ट से बीएसटीसी और बीएड का जो विवाद चल रहा है प्राथमिक शिक्षक भर्ती में अर्हता को लेकर के, वो फैसला जब तक नहीं आ जाता तब तक हम चाह करके भी कुछ नहीं कर सकते। बात करें अगर हम ये फैसला कब तक आ जाएगा, लास्ट जो डेट थी इसकी 24 तारीख थी, जिसमें भी जो बेंच के जो जज थे जिनके पास ये मामला चल रहा था वो उस समय सुनवाई नहीं कर रहे थे उस इस मामले की, तो उनकी जगह पे कोई नए जज को अपॉइंट किया गया था, अपॉइंटमेंट किया गया था। अब क्या है, नए जज को पूरा प्रकरण को समझने में थोड़ा सा समय लगेगा, इसलिए नेक्स्ट डेट दे दी गई थी चौदह तारीख की। चौदह दिसंबर को फिर से सुनवाई होगी और उम्मीद है कि ऑर्डर रिजर्व हो जाएगा। ऑर्डर रिजर्व होने के बाद 10 से 15 दिन में ऑर्डर पब्लिक हो जाता है, यानी दिसंबर से जनवरी तक ये प्रक्रिया कंप्लीट हो जाएगी। उसके बाद ही आपकी यूपीटेट की प्रक्रिया शुरू होगी। पहले वाला जो आपका यूपीटेट 2021 हुआ था उसकी मार्कशीट को लेकर के अभी भी इलाहाबाद हाई कोर्ट में मामला चल रहा है, स्टे लगा हुआ है, यानी बीएड अभ्यर्थियों को मार्कशीट नहीं दी जा रही है। अगर हम बात करें नई शिक्षक भर्ती की तो यहाँ पर यह निकल करके आया है कि आने वाले नए वित्तीय वर्ष में इक्यावन हजार एक सौ बारह पदों के लिए बजट पास किया जाएगा। कब? फरवरी में। तो ये चीज़ हमने आपसे पहले भी एक बार साझा की थी कि नई शिक्षक भर्ती की बात अगर हम करें तो 2023 में जरूर आएगी। क्यों? क्योंकि 2024 में लोकसभा का चुनाव। अब आप कहेंगे कि 2022 में भी तो चुनाव था, ठीक है, 22 में भी लास्ट में जब चुनाव था आचार संहिता से पहले बेसिक शिक्षा मंत्री के द्वारा कुछ पदों पर भर्ती की बात कही गई थी, लेकिन हुआ क्या फिर वो पेंडिंग में मामला हो गया, आचार संहिता लग गई और जो अड़सठ सौ पद थे वो भी अभी पेंडिंग में हैं, जो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में ऐड होने हैं। देखते हैं उसमें क्या होता है। प्रक्रिया 2022 में क्यों नहीं आई नई भर्ती, उसका रीजन ये रहा, 2022 का इलेक्शन तो था लेकिन सरकार को ये पता था, मतलब ये लगता था कि उन्होंने दो बड़ी भर्तियां कर ली हैं, अड़सठ हज़ार पाँच सौ और उनहत्तर हज़ार। कहने को तो ये सुप्रीम कोर्ट के द्वारा आदेश हुआ था कि जो शिक्षा मित्रों के पद हैं उनको रद्द करके ये भर्तियां की, की गई थी, लेकिन सरकार की तरफ से अपनी पीठ थपथपाने के लिए इतने पद, उनको लगता था कि हमने दो बड़ी भर्तियां करा दी हैं, कुछ वैकेंसी जो है वो अगले साल के लिए रखना चाहते थे, इसलिए 2022 तक उन्होंने दोबारा से कोई वैकेंसी नहीं निकाली। लेकिन अब क्या है, 2024 में आपका लोकसभा का चुनाव है जिसका प्रभाव पूरे भारत में पड़ने वाला है और उत्तर प्रदेश एक ऐसा राज्य है जहां से सबसे ज़्यादा सीटें जाती हैं 80। तो यहां पर उत्तर प्रदेश सरकार कोई रिस्क नहीं लेना चाहेगी। ऑलरेडी विधानसभा में ये बात स्वीकार की गई है कि सरकार के पास अभी प्राथमिक शिक्षक में, यानी जो प्राथमिक विभाग है आपका बेसिक शिक्षा विभाग है, उसमें प्राथमिक शिक्षकों के काफ़ी पद रिक्त हैं, लगभग तिरसठ हज़ार पद उनके द्वारा स्वीकार किए गए हैं। तो अब जो है नए वर्ष में जो आपका बजट आएगा फरवरी में, इसमें शिक्षा के लिए धनराशि आवंटित की जाएगी, उसी से आपकी नई शिक्षक भर्ती प्रक्रिया शुरू होगी। लेकिन यहाँ पर यह भी कहा जा रहा है कि यूपीटेट ना कराकर सीधे भर्ती करवाने का शासन स्तर पर बात चल रही है, लेकिन ये संभव नहीं है क्योंकि यूपीटेट परीक्षा से सरकार को काफ़ी सारा राजस्व प्राप्त होता है। तो यूपीटेट के बिना नई भर्ती नहीं होगी, यूपीटेट जरूर होगा। हाँ, वो बात अलग की है कि अगर सरकार को सोचे, जैसे अन्य किसी एक राज्य में ऐसा हुआ था कि टेट परीक्षा को ख़त्म कर दिया गया था, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि एक राज्य में ऐसा भी हुआ था कि सीटेट परीक्षा को वो नहीं मानते थे, तो यूपी टेट जरूरी है कराना, ठीक है। तो ये कंडीशन बात की है। फिलहाल आपको ये मान करके चलना है कि super tet की जो परीक्षा है वो यूपी टेट की बाद ही होगी। super tet की परीक्षा नई एजेंसी कराएगी, इस पर काम चल रहा है। चयन प्रक्रिया में महत्वपूर्ण बदलाव किए जाने हैं, जिसके तहत बेसिक शिक्षा नियमावली में अगले वर्ष संशोधन होगा। अप्रैल बाद इक्यावन हजार एक सौ बारह पदों पर विज्ञापन देखने को मिल सकता है, ये उम्मीद है। तो यहाँ पर जो बातें कही गई हैं ये अपने अपने अनुमान पर आधारित हैं। अभी इस बारे में शासन स्तर से कोई भी ऑफिशियल न्यूज़ नहीं है। कई सारे यूट्यूब चैनल के द्वारा ये भी बताया जा रहा है कि शासन स्तर से ये भर्ती आ रही है और ये तय है। ठीक है, सारी बातें ठीक हैं, लेकिन आप ये सोचिए कि बिना यूपी टेट की परीक्षा के super tet नहीं होगा। तो अभी अफवाहों पर ध्यान ना दें, ऐसी खबरें चलती रहती हैं और कई बार आपने देखा होगा यूट्यूब चैनल पे, समाचार पत्रों में भी कई बार भर्ती आई, लेकिन हकीकत में नहीं आई। कारण है कि सरकार अपने स्तर से अभी आपको उलझाए रखना चाहती है, चीज़ों को खींच रही है कि जब 2024 का इलेक्शन है, कुछ इस तरीके से भर्ती आएगी कि 2023 में नोटिफिकेशन आएगा, 23 लास्ट में या 24 में एग्ज़ाम होगा और 24 में ये ज्वाइनिंग दे देंगे इलेक्शन से पहले। तो ये उनका पूरा प्लान है, इस बात को आपको समझना होगा। लेकिन हाँ, उससे पहले आपको केंद्रीय विद्यालय में बड़ी भर्ती देखने को मिलेगी, क्योंकि केंद्रीय विद्यालय संगठन की तरफ से डिपार्टमेंटल वैकेंसीज का नोटिफिकेशन जारी किया जा चुका है। उसके बाद आपकी परमानेंट वाली वैकेंसीज का नोटिफिकेशन आएगा।
तो आप लोग एक साथ केवीएस और super tet की तैयारी एक साथ करें। काफ़ी चीज़ें सेम होती हैं, अगर आप केवीएस की तैयारी करेंगे तो super tet की तैयारी आपकी ऑटोमेटिकली हो जाएगी। तो आप अभी ध्यान दीजिएगा केवीएस पे। उससे पहले अगर आपने सीटेट का फॉर्म भरा है तो सीटेट की बेहतरीन तरीके से तैयारी करिए। हमारा कोई ऐसा कोई पेड कोर्स नहीं चल रहा है जो हम आपको बार बार बताएं कि वैकेंसी आ जाएगी, हमारा कोर्स ले लो वरना पीछे हो जाओगे, छः महीने में हम आपको मास्टर बना देंगे। ये सब काम नहीं करते हैं हम, ठीक है। हमारे चैनल पे आपको पता होगा पिछले लगभग दो सालों से अच्छे तरीके से रेगुलर क्लास चल रही हैं, फ्री क्लासेस चलाई जा रही हैं। आप किसी का पेड कोर्स भी लिए होंगे, एक बार मैच करिएगा, उसमें भी इतने प्रॉपर वे में क्लासेस नहीं चलती होंगी जैसा कि हम आपको फ्री कंटेंट दे रहे हैं, ठीक है। थ्योरी की क्लासेस ऑलरेडी कराई जा चुकी हैं, आप प्लेलिस्ट में जा करके एक एक वीडियो लेक्चर को देखें, इसके बाद प्रैक्टिस क्लास को देखें, बेहतरीन तरीके से आप तैयारी करा कर पाएंगे। नीचे कमेंट बॉक्स में पूरी प्लेलिस्ट का हम लिंक दे देंगे, वहां से आप science, geography, mathematics, Sanskrit, Hindi, all subject को टॉपिक वाइज पढ़ पाएंगे। इसके अलावा जीवन कौशल का भी वीडियो हमने अपलोड कर रखा है, तो जीवन कौशल, रीजनिंग, कंप्यूटर, हर सब्जेक्ट की डिटेल थ्योरी और प्रैक्टिस भी कराई गई है। आप कमेंट बॉक्स में जाइए, प्लेलिस्ट को देखिए। इसके अलावा बीएड बीटीसी को लेकर के अभी आपस में कमेंटबाजी मत करिए कि बीएड बाहर होगा, क्या होगा क्या नहीं होगा। सुप्रीम कोर्ट में मामला चल रहा है, जो वो सुनवाई करेंगे जज साहब, उसके बाद भी सरकार चाहेगी तो बीएड वालों को प्राथमिक शिक्षक भर्ती में मौका देगी। उसका कारण ये भी है क्योंकि बीएड के बहुत सारे ऐसे कॉलेज हैं जो बहुत सारे विधायक या सांसद के हैं। दूसरा कारण ये भी है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में जो आई है उसमें भी बीएड का ही जिक्र किया गया है। तो आगे आने वाले समय में बीएड ही रहेगा। हरियाणा सरकार के द्वारा बीएड को ही अब आगे कंटिन्यू रखा जाएगा, डीएलएड को बंद करने का निर्णय लिया गया, इस पर भी हमने आपको वीडियो दिया था। तो आप लोग अपनी अपनी तैयारी करें, ठीक है, फालतू की अफवाहों पर ध्यान ना दें। जब भी कोई ऑफिशियल लेटर जारी होगा तो वो आपको हर यूट्यूब चैनल पर, हर समाचार पत्र में दिखेगा, इसलिए 50 वीडियो मत देखें। जो चीज़ें आएंगी हम आपको सबसे पहले ऑथेंटिक प्रोवाइड कराएंगे। इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए।